तो यह मेरे सामने आप देख रहे हैं यह है कि अधिए गाइस कैसे आप सब आए खोप आप सब अच्छाओंगे तो एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों और साथ में हमारे आज कौन है आज बड़े बड़े यूट्यूबर आ गए हैं हमसे मिलने के लिए आए हैं अब तो जानते ही मेरा कर खेता सराय में हैं और यह लोग आए हमसे मिलने के लिए तो यह साथ में देखे हैं यह हैं राइस भाई हैं और इधर हैं फैजान फैजान ब्लॉक और यह राइस ब्लॉक यह लोग आए मिलने के लिए और चाय पानी बराबर से करवा दिया हूँ अब यह जाते जाते हैं मुझे पैसे देखे जाएंगे अब देखता हूँ कितना देखे तो यह वीडियो भी आगे आगे आपके साथ सेयर करूगा कितना पैसा मिला है इन लोगों से तो गाइस जैसा कि आप लोग मुझे बाय के लौग को देखते हो और मुझे बाय कर आए कि व्लौग पर जो है 500 सब्क्रायबर कंप्लीट होने वाले हैं तो जल्दी चे आप और आप लोग जल्दी से जल्द कराक्येश नल फोन्पान्सब्राइबर वाली पार्टी अलग से होगी तो जैसा कि अभी फैजान भाई ने बताया उनका भी एक विलोग है तो आपको मिल जाएगा जो फैजान भाई ने बताया कि पांको सब्सक्राइबर जल्दी ची जल्दी करवा अगर आप लोग चाहें तो आज के आज हो सकता है वीडियो को बस ज्यादा ज्यादा शेयर आप विलोग इस तरह से सर्च करेंगे तो मेरा मिल जाएगा मेरा भी सपोर्ण करिये और फैजान भाई के तो घजान हमलोग आ गये हैं खेता सराई स्टेशन पे आज हम लोगए ता सराई स्टेशन का सब्सक्षेजन करेंगे और केतसराय का स्टेशन जो है वो नवीनी करण हो रहा है अभी काम पूरा नहीं हुआ है पूरी तरह से काम नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा-थोड़ा हो गया है जो प्लेटफार्म अगरा बन गए है और बिल्डिंग्स जो बन गई है तो वो सब हम आपको दिखाएं यह बूर्ड़ भी नया लगा है और तो चलिए आपको दिखाते हैं आगे का नहीं नहीं था और यहाँ सामने देख रहे है यह सामने आपके प्लेटफार्म आपके भाटक है और यह वाला जो रास्ता है ये दीदार गंजवाला रोड है और ये इस्टेशन वाली जो मार्किट है ये आप मार्किट देख रहे हैं उसके पीछे वो पुरानी टाके दिखाई दे रहे होगी आपको यहाँ छोटी सी बाजार है और हम लोग चलते हैं आगे की तरफ हम मैं और यह राइस भाई हम लोग दोनों लोग हैं जा रहे हैं खेता सराय स्टेशन को एक्स्प्लोर करने के लिए और अभी यहां काम भी चालू है काम पूरी तरीके से नहीं हुआ है लेकिन जो दोहरी करण वाला काम था वो भी चालू हो गया है और प्लेटफार्म वाला जो काम था वो भी कंप्लीट लगभग कंप्लीट हो गया है एक तरफ का दूसरी तरफ का थोड़ा सा काम चल रहा है और आगे चल के आपको दिखाते हैं एक बिल्डिंग भी नहीं बन गई है पुरानी वाली भी बिल्डिंग अभी है और पैदल जो ट्रैक को पार करने के लिए पूल बनाया जाता है वो भी बन गया बनके रेडी हो गया है और उसको भी हम दिखाएंगे तो गाईज ये देख रहे हैं ये मेरे सामने ये नया काम अभी स्टार्ट हो रहा है अभी काम लगा ही है और इस तरफ ये वाली जो बिल्डिंग आप चत्री वो बड़ी वाली चत्री है तो चलते हैं हम आगे उसको भी दिखाते हैं आपको गाईज ये मेरे सामने आप देख रहे होंगे ये वाली ये वाली बिल्डिंग और ये वाली बिल्डिंग पुरानी है और इस तरफ वाली बिल्डिंग जो है वो नई बनी हुई है औ और यहां पे दो किये कुछ काम लगा हुआ है और इस तरफ देख रहे हैं यह छत्री भी नई बनी हुए यह प्लेटफॉर्म जब बना उसके साथ में यह छत्री बनी हुए और इसी के जस्ट आगे पैदल पूल बना हुआ पार करने के लिए ट्रैक को तो गाइस जो आप यह वाली सीन देख रहे हैं यह पहले नहीं था यह पैदल जो पूल बना हुआ है यह पहले नहीं था तो यह अभी अभी बना है और यह ट्रेन भी आ गई है है हमारी जो इंटर सिटी ट्रेन है यहां फे इसका stoppage है और यह आप देश कुते हैं वहां तक वह अभी तो गाइस यह है पैदल पूल और हम लोग चलते हैं और उपर से थोड़ा सा नजारा दिखाते हैं उपर से कैसा नजारा होता है जो चलिए हम भी चलते तो गाइस यह रहा यहां का नजारा और यह इंटर सीटी पीछे जा रही है और यहां से कुछ ऐसा नजारा है आप देख सकते हैं यह बिलकुल नया बना हुआ पहले यहां नहीं का पहले ट्रैक को पार करके पैदल जाना पड़ता है लेकिन अभी जो है यह चल के उपर से उस तो गाइस यह था हमारा खेता सराइ स्टेशन का व्लॉग अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप कमेंट करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्ला आफि